तो क्या अब आपके गर पर जोमेटो का डिलीवरी बोई हरी ड्रेस पहन कर आएगा? आखिर क्या है ओनलाइन हो रहे रेड ड्रेस, ग्रीन ड्रेस के फीछे की कोंट्रोवर्सी की वज़े हैं? तो अब क्या होगा जोमेटो के पुराने लाल ड्रेस वाले डिलिवरी बोई का? सभी सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है दरसल आपको पता होगा दोस्तूं अभी एक दिन से सोशल मीडिया पर इंटरनेट पर न्यूज में आपने जोमेटो पर दो अलग- अलग डिलिवरी बोई के रंकी ड्रेसेज उनकी तस्वीरें देखी होगी। जिनमें एक green dress हैं और दूसरी red dress हैं जो formally Jometro Delivery Boy use कर दे हैं तो ये green dress का concept Jometro ने निकालने के लिए इसलिए plan बनाया क्योंकि Jometro अब एक अलग से नई सर्विस शुरू करने जा रहा है पूरी खबर समझी आप, तभी आपका confusion दूर होगा पूरा वीडियो देखेगा पर सिर्फ wage restaurants के option भी देख पाएंगे, ये filter option आपको मिलेगा, filter feature कह सकते हैं आप इसे हालांकि इस feature को launch करने के बाद पहले Jometro ने ये कहा था कि अब हमारे delivery persons भी अलग-अलग होंगे और जो formally regular red dress पहनने वाले Jometro delivery boys वह अब दोनु तरह का खाना delivery नहीं करेंगे ये पहले मतलब Jometro ने प्लान बनाया था और Jometro ने कहा था कि Jometro का जो pure wage fleet का feature है उसका delivery person standard red delivery box के बजाए green delivery box का यूज करेगा और सिर्फ pure wage restaurants के order को ही पूरा करेगा क्यूंकि Jometro ने दो feature launch की है pure wage mode और pure wage fleet तो Jometro के plan के मताबिक जो red dress वाले regular delivery boy है वो non-wage delivery करेंगे और फिर vegetarian restaurants की delivery green dress वाले delivery boy करेंगे ये मतलब Jometro ने plan बनाया था लेकिन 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 अब इसमें twist नया ये आया है कि Jometro ने अभी एक latest update ये दिया ये देखिया आप हिंदुस्तान टाइम्स के उपर भी खबर आई है कि all riders will wear red dress Jometro drops green dress code amid pure wage fleet row इंडिया टीवी के उपर भी खबर देख सकते हैं कि Jometro withdraws green uniform for wage fleet amid online backlash all riders will wear red यानि Jometro ने अपने इस concept की dress का जो face ला था वो वापस ले लिया है अब wage और non wage delivery boy के लिए अलग dress नहीं होगी Jometro के CEO बोले कि अलग dress से भेदबाव हो सकता था इसलिए अब सारे delivery boy लाल टीशाट ही पहनेंगे हालंकि आपको feature जरूर मिलेगा जल्दी ये feature launch कर दिया जाएगा जिसमें आप vegetarian restaurants को अलग से filter करके देख पाएंगे लेकिन delivery wage food और non wage food दोनु के ही लिए समान dress पहनने वाले delivery बोई ही करेंगे जो की red dress ही होगी Jometro की जो traditional universal dress हा न वो ही ओके तो अब आपका ये confusion दूर हो गया होगा इसलिए अगली बार कभी Jometro पर order करें न तो ये दिमाग में डाउट मत रखना की red dress वाल आ गया तो ये कही non wage तो नहीं लिया है मैंने तो wage order किया था समझ रहो ये जो मेटों ने clarify कर दिया उमीदे दोस्तू ये चोड़ा सा news update आपको जरूर जानने बिलाओगा ऐसी informative काम की खबरें प्रेकिंग न्यूज अपडेट देखते रहने के लिए आप DLS न्यूज चैनल के साथ जुड़े रहेगा चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकोन जरूर दबा दीजेगा इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना जय हिंद जय भारत वंदे मात्रम